Hey guys, One Piece chapter one zero nine seven आ चुका है and finally it is confirmed that Monkey D Dragon was marine, जो कि गवर्नमेंट के सिस्टम से तंग हो चुका था। उसे वहां कोई जस्टिस देखने को नहीं मिला। कई टाइम से वन पीस कम्युनिटी में ये थ्योरी चल रही थी कि monkey d dragon एक मरीन सोल्जर पॉसिबली एडमिरल हो सकता है, जो कि सही निकली। बस अब ये देखना बाकी है कि monkey d dragon सही में एडमिरल था। गार्प की ट्रेनिंग के कारण ये पॉसिबल है कि ड्रैगन इजीली एडमिरल बन गया हो। एडमिरल होने के कारण ही वो वर्ल्ड गवर्नमेंट की हकीकत जान सका कि वर्ल्ड गवर्नमेंट सिर्फ सेलेस्टियल ड्रैगन के ऑर्डर पर काम करती है। मरीन सिर्फ सेलेस्टियल ड्रैगन की पपेट है जिसमें उसे जस्टिस देखने को नहीं मिला। We can assume that every admiral knows this, पर किसी ने भी वर्ल्ड गवर्नमेंट को अपोज करने की नहीं सोची because they know they can fight the whole government alone. इसलिए सब एडमिरल ने अपने जस्टिस क्रिएट कर लिए। वर्ल्ड गवर्नमेंट के सच को जानने के बाद गार्प ने एडमिरल बनने का ऑफर भी ठुकरा दिया ताकि वो सेलेस्टियल ड्रैगन का स्लेव ना बन पाए। पर ऐसा लगता है कि ड्रैगन एडमिरल बन गया था और वो अपने आप को बाकी एडमिरल्स की तरह सिस्टम में फिट नहीं बैठा पाया, इसीलिए उसने मरीन को छोड़ दिया। और मरीन छोड़ने के बाद वो कोई पायरेट नहीं बना, वो निकल गया गवर्नमेंट को ओवरथ्रो करने के लिए। उसने एक फ्रीडम आर्मी को क्रिएट किया और धीरे धीरे मेंबर्स को रिक्रूट किया। ये मेंबर्स डिफरेंट नेशन के सिटीजन्स है जो कि सेलेस्टियल ड्रैगन्स के ऑपरेसिव रूल से परेशान हो चुके थे। मरीन की नॉलेज से ड्रैगन ने फ्रीडम फाइटर के मेंबर्स को वेपन्स की ट्रेनिंग दी ताकि वो एक स्ट्रॉन्ग आर्मी बना सके जो कि सेलेस्टियल ड्रैगन के लिए थ्रेट बन जाए। और इसी के कारण ड्रैगन गवर्नमेंट की नजरों में भी आ गया। यहाँ हम देख सकते हैं कि ड्रैगन इतना नोटोरियस हो गया है कि उसके चर्चे पेपरों में आते रहते हैं। और फाइनली मरीन ने ड्रैगन का वांटेड पोस्टर भी रिलीज कर दिया। कुमा भी वर्ल्ड गवर्नमेंट के सच को जानता है और ये चीज उसे डायरेक्टली ड्रैगन से कनेक्ट कर देती है। वो भी ड्रैगन की तरह पीपल के हेल्प करना चाहता है। इस चैप्टर में हम देख सकते हैं कि ड्रैगन कुमा के किंगडम सॉर्बेट में भी उसके पीपल को आजाद कराने आ गया है। और वहीं हम उसके साथ देखते हैं इवांकोव को, जो कि उन्हें कई साल पहले छोड़कर सी में निकल गया था। इवांकोव के सी में निकल जाने के बाद हमें उसकी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है कि वो ड्रैगन से कैसे और कब मिला। पर जैसा कि हम जानते हैं कि इवांकोव रेवोल्यूशनरी आर्मी की जी आर्मी का कमांडर है जो कि ग्रैंड लाइन को कवर करती है, which means he plays very important role in revolutionary army. Revolutionary army पहले फ्रीडम फाइटर के नाम से जानी जाती थी और यहाँ पर भी हम देख सकते हैं कि इवांकोव और कुमा को रेवोल्यूशनरी आर्मी का पिलर बताया गया है। तो ये पॉसिबल है कि इवांकोव ड्रैगन से फ्रीडम फाइटर की बिगिनिंग में मिला हो, क्योंकि इवांकोव और ड्रैगन दोनों की आइडियोलॉजी सेलेस्टियल ड्रैगन को लेकर काफी हद तक सेम है। हो सकता है कि हमें फ्यूचर में इवांकोव के बारे में और जानने को मिले कि सोरबेट से निकल जाने के बाद वो ड्रैगन से कैसे मिला। पर इस चैप्टर में हमें ये जानने को मिलता है कि इवांकोव के सोरबेट से निकल जाने के बाद कुमा और जिनी का क्या हुआ। एज we know, कुमा और जिनी लकड़ी को बेचकर अपना पेट पालते हैं। इस चैप्टर में दिखाया गया है कि कुमा सत्रह साल की उम्र में चर्च का पादरी बन चुका है और वो वहाँ एवरी संडे अपने डेविल फ्रूट से ओल्ड पीपल की हेल्प कर रहा है। और इसी के साथ हमें उसके डेविल फ्रूट की पावर के बारे में पता चलता है। सीरीज में हमने उसे कई बार उसकी पावर को यूज करते हुए देखा है। जोरो का नथिंग हैपेंड मोमेंट हम कैसे भूल सकते हैं, जहां कुमा ने लूफी का सारा पेन निकाल दिया था और फिर उस सारे पेन को जोरो ने लिया था।
पर अगर जोरो लूफी का पेन नहीं लेता तो उस पेन का क्या होता? इसका आंसर हमें इस चैप्टर में जानने को मिला। अगर उस पेन को कहीं ट्रांसफर नहीं किया जाए तो वो पेन वापस अपने ओरिजिनल प्लेस पर पहुंच जाएगा। अगर इस बबल में जोरो एंटर नहीं होता तो ये बबल लूफी में वापस ट्रांसफर हो जाता और इसी कारण उन ओल्ड पीपल का पेन भी कहीं ट्रांसफर होना चाहिए, नहीं तो पेन वापस ओल्ड पीपल के पास पहुंच जाएगा। I was not expecting this. Every Sunday people का पेन निकालने के बाद कुमा वो सारा पेन अपने में ट्रांसफर कर रहा था। Every freaking Sunday, can you believe it? Kuma इतना काइंड था कि वो दूसरों की हेल्प करने के लिए इस हद तक चला गया। Can you believe it? जब कुमा ने लूफी का पेन जोरो में ट्रांसफर किया, वो जानता था कि जोरो का क्या हाल होने वाला है। इस पेन को देखते हुए कुमा ये मेंशन करता है कि जोरो इस पेन को लेने के बाद जान से मारा जाएगा, क्योंकि कुमा इस पेन को कई बार ले चुका है। ये पेन कुमा की बोकानियर बॉडी को अच्छा खासा डैमेज दे सकता है, तो फिर जोरो का तो मरना था था। Zoro with his strong will ate all pain and stood like nothing happened. पर हम जानते हैं कि इसके बाद जोरो का क्या हाल हुआ था। इस चैप्टर में जिनी को भी दिखाया गया है जो कि इक्कीस ईयर ओल्ड है और वो अपने टाउन में अपनी ब्यूटी को लेकर बहुत पॉपुलर हो चुकी है और वो दोनों चर्च में साथ रह रहे होते हैं। छब्बीस के होने पर वो कुमा को मैरिज के लिए प्रपोज करती है और कुमा उसे मना कर देता है। हालांकि जिनी को लव करने के बाद भी कुमा उसे मैरिज के लिए मना कर देता है क्योंकि वो जिनी को हर्ट नहीं करना चाहता। वो जानता है कि उसके पैदा होने के कारण उसके फादर और मदर सेलेस्टियल ड्रैगन के नजरों में आ गए थे। वो नहीं चाहता कि जिनी के संग भी वही हो जो उसकी मदर के संग हुआ। पर क्या तुमने जिनी के बारे में कुछ नोटिस किया? जिनी का फेस वेगापंक की सैटेलाइट से काफी मिलता जुलता है। एटलस का फेस चाइल्ड जिनी, लिलिथ का फेस टीन जिनी और योर का फेस मिल्फ जिनी से मैच हो रहा है। जैसा कि हम जानते हैं कि वेगापंक ने गवर्नमेंट के कहने पर कई एक्सपेरिमेंट किए हैं और वेगापंक कुमा को अच्छी तरह जानता था। ये पॉसिबल है कि वो जिनी को भी जानता हो। सीरीज में हमें जिनी से इंट्रोड्यूस नहीं किया गया है। ये पॉसिबल है कि किसी कारण जिनी की डेथ हो गई हो और जिनी की याद में वेगापंक ने अपनी सैटेलाइट्स को क्रिएट किया हो। इस चैप्टर में हमें सोरबेट किंगडम की सिचुएशन और उसके किंग बैकोरी के बारे में भी जानने को मिला। पिछले कुछ चैप्टर पहले ये मेंशन किया गया था कि कुमा सोरबेट किंगडम का टायरेंट किंग था, पर असल में बैकोरी एक टायरेंट था जो कि अपने पीपल से बहुत ज्यादा टैक्स वसूल कर रहा था ताकि वो टैक्स सेलेस्टियल ड्रैगन को दे सके। कुमा के बाईस साल के हो जाने पर बैकोरी ने न्यू लॉ क्रिएट किया। इस न्यू लॉ के अकॉर्डिंग सोरबेट किंगडम की बाउंड्री को स्मॉल कर दिया गया। इस बाउंड्री में नॉर्दर्न पार्ट ऑफ सोरबे ही इंक्लूड था और सदर्न पार्ट ऑफ सोरबे को लोलेस लैंड घोषित कर दिया। और इस लॉ के अकॉर्डिंग वो सदर्न पार्ट के पीपल के संग जो मर्जी कर सकता है और वो इसी कारण सदर्न पीपल को स्लेव बना लेता है। कुमा भी उससे फाइट करता है पर किंग के सोल्जर कुमा को भी जेल में बंद कर देते हैं। कुमा को सेव करने के चक्कर में जिनी और बाकी मेंबर्स भी पकड़े जाते हैं और जब सबको लगता है कि अब कुछ नहीं हो सकता तभी वहां पर इवांकोव ड्रैगन के साथ उन्हें सेव करने आ जाता है। Here we can see the early members of Revolutionary Army. इसके बाद कुमा और जिनी भी रेवोल्यूशनरी आर्मी ज्वाइन कर लेते हैं और इसके बाद फ्रीडम फाइटर का नाम चेंज होकर रेवोल्यूशनरी आर्मी रख दिया गया। कुमा और जिनी ने एट ईयर रेवोल्यूशनरी आर्मी के संग गुजारे और इन्हीं एट ईयर्स में कुमा सोरबेट में आता जाता रहा। जैसा कि सीरीज में मेंशन किया गया है कि कुमा सोरबेट का किंग था। लगता है रेवोल्यूशन के बाद बैकोरी को किंग से हटा दिया गया और वहाँ की सिटीज ने अपना न्यू किंग कुमा को चुन लिया। सब कुछ अच्छा चल रहा था।
पर आज से चौदह साल पहले एक इंसिडेंट हुआ जिसमें हमें जानने को मिलता है कि जिनी को कैप्चर कर लिया गया। कैप्चर होने के कुछ दिन पहले ही हमें दिखाया जाता है कि जिनी अब भी बहुत ब्यूटीफुल है, जो कि रेवोल्यूशनरी आर्मी के ईस्टर्न फोर्स की कैप्टन है और उस पे आज भी उसके सबॉर्डिनेट मरते हैं। और हमें जानने को मिलता है कि जिनी बहुत खुश है क्योंकि वो कुमा से मिलने वाली है, बट इससे पहले ही समबडी कैप्चर्ड हर। बट उसे कैप्चर कौन कर सकता है? हो सकता है कि उसे मरीन ने कैप्चर कर लिया हो और हो सकता है कि वो मरीन अकाइनू हो, जो कि उस टाइम एडमिरल और या फिर वाइस एडमिरल हो, क्योंकि कई फैंस का मानना है कि अकाइनू और monkey d dragon मरीन में एक साथ थे। हो सकता है कि वो बहुत अच्छे फ्रेंड्स हो, पर गवर्नमेंट का साथ सामने आने पर उन दोनों की आइडियोलॉजी चेंज होती गई हो, जिसके बाद उन दोनों में एनमिटी हो गई हो, जिसके बाद अकाइनू एब्सोल्यूट जस्टिस की ओर निकल गया हो और monkey d dragon अपने जस्टिस की ओर। और इन्हीं एट इयर्स में लूफी का भी बर्थ हुआ होगा, क्योंकि सीरीज में लूफी अभी नाइनटीन ईयर ओल्ड है और आज से नाइनटीन इयर्स पहले ये आठ साल का ही पीरियड था जहां पर कुमा ने रेवोल्यूशनरी को ज्वाइन किया था। जैसा कि हम देख सकते हैं कि जिनी अपनी खुद की आर्मी को कमांड कर रही है जो कि किसी सर्टेन किंगडम में है, तो ये पॉसिबल है कि इवांकोव और कुमा के पास भी खुद की आर्मी हो और वो भी कहीं किसी और किंगडम में हो। इन एट ईयर में ड्रैगन भी किसी सर्टेन आइलैंड पर हो जहां पर वो लूफी की मदर से मिला हो और लूफी को बर्थ दिया हो और ये टैटू भी लूफी की मदर से रिलेटेड हो। इसी कारण इवांकोव भी लूफी की मदर के बारे में कुछ नहीं जानता। पर एक बात ये भी नोटिस करने वाली है कि बोनी का बर्थ कब हुआ। इस पैनल को देखने में लगता है कि बोनी का बर्थ अभी तक नहीं हुआ है। इसका मतलब बोनी चौदह साल से बड़ी नहीं हो सकती। जैसा कि लग रहा था बोनी सही में एक किड हो सकती है जो कि अपने एज फ्रूट की हेल्प से टीन में बदल गई है। इस चैप्टर के बाद लग रहा है कि यही सच है और अब Sanji will go to jail. This is it for today guys, this is Manga Sama, peace.